परधान पवन कुमार पांडे वग्राम परधान के तयारी कर रहे अजे कुमार पांडे के भीच हुई कहा सुनी खूनी खेल में तब्दील हो गई जिसमें तीन लोग घायल हो गई सभी घायलों को ततकाल जिला अस्पताल पूंचाया गया जहां एक व्यक्ति की हालत गंभीर होने पर उसे बनारस ट्रामा सेंटर रैपर कर दिया गया है महीं मोके पर पहुंचे सानिय पुलिस ने बयान के अधार पर आगे की कारवाई में जुट गई है महीं प्रधान की तैयारी कर रहे घायल अजे कुमार पाण्डे ने बताये कि मेरे उपर प्रधान पंकच पाणने ग्राम प्रधानी का चुनाव ना लढ़ने का दबाव बनाते हुए मुझे मना कर रहे थे जब मैंने उनकी बात मानने से इंकार कर दिया तो तीन लोग मेरे उपर जान लिवा हमला करने लगे जब मैं भागने लगा तो मेरे उपर गोली चला दी जिससे मेरे पैर में गोली लग गई है हाला कि इस मामली में रावन सकंच सीओ ने बताया कि मामला संधिक्त है दोनों पक्ष से लोग घायल हुए है एक व्यक्ति गोली लगने की बात बता रहे हैं उनको ट्रामा सेंटर रैपर किया जा रहा है और आगे की जांच के बाद कारवाई की जाएगी मामला तरसली है कि अभी जिंतगी भर हम उनके गुलाम बनके अभी तक रहे हैं अब उनके खिलाप परधानी लड़ने जा रहा हैं इसके मज़ा से इसा अब क्या बता है कौन है वो क्या ना बनका है पंकर्ज पाड़े अच्छा क्या कह रहेते हैं पहले तो एक चकाम को पहले तो पहले तीनों भाई मिल के मारे जब हम भागने लगे तो फिर गोली चलाया है अब गोली फग गई हड़ी में कहां गोली लगी है पैर में आपश में जगडा हुआ है और एक पक्च को चोट आई है दूसरे पक्च के पैर के तलवे में अजय पांड़े है उसके पैर के तलवे में चोट आई है प्रथम दिष्टिया संदिग दप्रतीत हो रहा है, विवेचना प्रचलित है, और गुर्दोस के आधार पर तथ्यात्मा विवेचना करके उस पे निस्तान करा जाएगा. अजे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज एसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाली।